hello friends, aaj ki is video mein aapka ek baar phir se swagat hai. Doston aaj ki is video mein hamara question hai alaingik janan tatha laingik janan mein antar bataiye. Doston agar aap bhi class ninth se twelfth tak ki classes ke beech mein padhte hain to aaj ka yah question aapke liye important hai. To doston isiliye aap is question par IMP question daal lijiye. Doston apni copy mein ek side alaingik janan डाल लीजिए और दूसरी साइड लैंगिक जनन डाल लीजिए। तो दोस्तों आइए बिना देरी किए हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। पॉइंट नंबर वन, इसमें केवल एक ही जनक भाग लेता है और दोस्तों इसमें दो जनक भाग लेते हैं। पॉइंट नंबर टू है, इसमें युग्मनज नहीं बनता है और इसमें अगुणित युग्मकों के मिलन से द्विगुणित युग्मनज बनता है। दोस्तों पॉइंट नंबर थ्री है, यह जनन केवल असूत्री या समसूत्री विभाजन द्वारा होता है और दोस्तों इसमें अगुणित युग्मक नहीं बनते और दोस्तों इस जनन में अर्धसूत्री विभाजन द्वारा अगुणित युग्मक बनते हैं। पॉइंट नंबर फोर है, पैतृक कोशिकाओं से नया जीवन या जीव बनता है। और दोस्तों पॉइंट नंबर फोर है, लैंगिक जनन में युग्मनज से नए जीव का विकास होता है। दोस्तों हमारा पॉइंट नंबर फाइव है, ये देख लीजिए दोस्तों पॉइंट नंबर फाइव है, इस विधि द्वारा जनन कम समय में व तेजी से हो सकता है और दोस्तों इस विधि द्वारा जनन में अधिक समय लगता है। दोस्तों हमारा पॉइंट नंबर सिक्स है, बिना बीज वाले पौधों जैसे गुलाब, अंगूर, केले इत्यादि में अलैंगिक जनन द्वारा जनन संभव है। और दोस्तों लैंगिक जनन में पॉइंट नंबर सिक्स है, केवल बीज वाले पौधों में ही लैंगिक जनन हो सकता है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, thank you.